इनफैक्ट हमारे साथ जुड़ रहे हैं, अजय शर्मा भी हमारे साथ हैं, उनसे जरा बातचीत कर लेते हैं। MD and CEO company के, वो हमारे साथ जुड़ रहे हैं।
मैं अपने व्यूअर्स की और आपके शेयर होल्डर्स की एक बार मेमोरी जॉग करा दूं कि कुछ क्वार्टर पहले जब आपने एक साथ एकदम से झटका लिया था अपने मार्जिन्स पे, क्योंकि Raw Material का प्रेशर पीक पे था, तब भी आपने शेयर होल्डर्स को गाइड किया था कि ये इस समय शायद थोड़ा चिंताजनक लग रहा है, लेकिन हम फ्रंट लोड कर रहे हैं अपनी परेशानी को, यहाँ से चीज़ें बेहतर होंगी। और देखिए लास्ट कुछ क्वार्टर्स में और आज हम खड़े हैं तो काफ़ी चीज़ें बेहतर हैं।
धन्यवाद सबसे पहले आप आपके चैनल पे आने के लिए। और मैं कहना चाहूँगा कि हम हमेशा कोशिश यही रहती है कि हम अव्वल परफॉर्मेंस दें और उसमें हमारे जितने भी शेयर होल्डर्स हैं उनका सबसे बेस्ट हो, और उसी के कारण हम जिस तरह से ओवरऑल ऑर्गेनाइजेशन को आगे बढ़ा रहे हैं, तो मैं समझता हूं कि आगे जाके और भी अच्छा रहेगा।
तो अगर हम बात करें कि अगर हम इस दो एंगल्स की बात करें कि आपके मार्जिन की परफॉर्मेंस इस बार जैसी रही, बढ़त देखी हमने, इसके अंदर क्या लीवर्स गए, और दूसरा जो Raw Material के प्राइसेस लास्ट तीन चार हफ्तों में एकदम से आ, नीचे आए हैं, <clears throat> उस, उसके प्रपोर्शन में आपको कितना कंफर्ट जोन में आप आ गए मार्जिन्स को लेते हुए?
सो, दो तीन चीजें कहेंगे। सबसे पहली बात, ओवरऑल जो कंज्यूमर का डिमांड है वो जो अप्रैल जून का क्वार्टर गया है उसमें अच्छा रहा है काफी, बोथ रिटेल साइड में और जो बी टू बी कस्टमर जो प्रोजेक्ट्स बोलते हैं हम, दोनों में काफी अच्छा कंज्यूमर डिमांड रहा है। उसके करके जो ओवरऑल ग्रोथ आया है वॉल्यूम में 37% और वैल्यू में 59%, वो दोनों एक अच्छी कंज्यूमर डिमांड के होते हुए आया है, जिसमें एक अच्छा प्रोडक्ट मिक्स शामिल है, जिसमें प्रीमियम और लग्जरी प्रोडक्ट्स आए हैं, जिसने ओवरऑल मार्जिन को एक बढ़ोतरी दी है। दूसरी चीज, हमने देखा कि Q4 में जो इन्फ्लेशन थोड़ा थम गया था, 1% ही इंक्रीज था ओवर Q3, पर Q1 में हमने देखा लगभग 6% का इन्फ्लेशन आया है और उसकी वजह से हमने कुछ प्राइस इंक्रीजेस मार्केट में लिए। लगभग 2% का हमने प्राइस इंक्रीज लिया पहले फर्स्ट मई को और फिर फर्स्ट जून को, और इसके करते हुए भी कुछ हमें मार्जिन में डेफिनेटली बढ़ोतरी मिली। हम कोशिश यही रहती है हमारी कि हम ओवरऑल प्राइसेस को कैलिब्रेट करें और ताकि कस्टमर के ऊपर ज्यादा उसका वेट नहीं पड़े। और तीसरी चीज जो हमने करी है कि ओवर।